Welcome to news बाव युट्यूब चैनलेंग जास्तों बात कने वाले हैं कलर्क भरती के बारे है जास्तों आप लोग ले बड़ी खुसकभरी है, एक और कलर्क भरती आ चुकी है, जो candidate कलर्क की भरती का वेट कर रहे थे उनके लिए बहुत बड़ी खुसकभरी है, अब उनका इंतजार खतम हो चुका है आप लोग कलरक भरती का अवेदन कर सकते हो जिन कंडिडेट के पास graduation की degree और साथ में typing की speed है यानि typing की knowledge है तो वो इस form को apply कर सकता है जिनस्तो इसी भरती के बारे में complete मैं आपको बताने वाला हूँ की color भरती जो आपकी है अगर आपके पास graduation और typing English में आपको आती है तो आप इस form को apply कर सकते है और कैसे आपको अवेदन करना है और क्या-क्या इसमें आपका syllabus रहेगा और कितने process आपको clear करने के लिए इस भरती को करना है कैसे कैसे आपका syllabus आएगा और क्या-क्या syllabus में आने वाला है और कैसे syllabus को आपको clear करना है इस exam को clear करना है तो यही बात करने वाले इस वीडियो में तो इससे पहले apply उसे एक request करूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो और पहले बार वीडियो पर visit क्या है तो यहां पर बात कर रहे है color भरती के बारे में जहां उस तो आपको दिखा देता हूँ notification के दवारा आपको completely जान करी देने वाला हूँ आप इस वीडियो को last तक जो देखे वीडियो को skip ना करे तो चलते है notification की तरफ जहां उस तो आपने नाम सुना ही होगा कुरुचेत्रा उन्यूश्टी कुरुचेत्रा का तो उसमें आपकी जो है 108 पोस्ट जो है color की निकली हुई है बहुत यह अच्छी पोस्ट है और आपको क्या का करना है किन स्टेप से आपको गुजरना है वो वीडियो में complete में आपको बताने वाला हूँ तो प्लीज वीडियो को लाज तक जूर देखते रहे तो बात करते हैं नीचे यहाँ पर आ जाते हैं स्टार्टिंग में तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो है आपका आवेदन डेट अफ दे पब्लिशिट अफ दे अड़राइजमेंट जो आपका है तीन मार्च को जो है पब्लिश्ट हो गई थी उसके बाद आपकी ओपनिंग डेट फॉर दे समिशन ऑफ दा उनलाइन अप्लिकेशन आपका नो अपरेल से सुरू होने वाले है जो नो अपरेल से आवेदन शुरू हो जाएगे उसके बाद आपका जो क्लोज डेट है इसकी एप्लिकेशन की वो आपके यानि की अंतिम तारिक जो आपकी रहेगी 15 मई 2019 आपकी जो है लाजड डेट आपकी रहने वाली है उसके बाद क्लोज डेट फोर देपोजिट ओफ देफीस यानि फीस की आपकी 15 तारिकी आपकी फीस की यहां पे जो है लाजड डेट आपकी रखी गई है उसके बाद बात करते हैं आपे सबसे पहले जब आप अपलाई आवेदन करने के बाद सम्मिट कर दोगे तो उसके बाद आपका एडमिट कार्ड मैन वेवसाइट पर आपको दे दिया जाएगा यानि www.k.uk.ac.in पर आपको एडमिट कार्ड परोवाइड कर दिया जाएगा वो भी एडमिट आपका 10 दिन चैन आंदर आपका एडमिट कार्ड जो है प्रोवाइड कर दिया जाएगा एक्जाम डेट से तो सबसे पहले इसमें क्या होने वाला है जैंण दोस्तों इसमें स्पीड आपको calculate करनी अगर आपकी 30 वर्ड पर मिनट से कम स्पीड रहती है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा first step में ही आप बाहर हो जाओगे second step के लिए आपको नहीं बुला जाएगा अगर आप 30 वर्ड पर मिनट से उपर की speed निकालते हो तो आपको second step के लिए आपको यहाँ पर बुलाए जाने वाला है तो आप जो है अपनी typing की तजारी कीजिए इस form को भरने के बाद आप जो है अपनी typing बन लग जाएगे और अपनी typing जो है 30 वर्ड पर मिनट से उपर आपको कर लेनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले आपका return exam नहीं होने वाला है तो सेकींडुस्टेप में आपका नहीं पर कंप्यूटर एप्येसियरशन और м कि यहाँ पर होने वाला है वो आपक्या है उसके बारे मैं आपको बता देता हूँ अभी नСпब आने वाला हो उसके बाद आपका क्या होने वाला है और फोर्थ में आपक यहां पर करने वाला है यानि कि आपको चार इस टेपो को गजरना होगा सक्ष effectively होने वारी किन इस टेप में आपके प्रफ एन अप्लिकेशन का टेस्ट होने वाला है और फॉर्द में अपका यहां पर डोकमेंटेशन आपका होगा यह न बीकिंगेंटीज की बात करते हैं तो आप यहां देख सकते हो वेक इन जीज में जनरल में आपकी 66 SC के लिए अपकी 32 और BCA के लिए 26 और BCB के लिए यहाँ पर 14 और EWS के लिए 18 और ESM के लिए यहाँ पर सभी दीव हुई है तो आप यहाँ से चक कर सकते हो अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए हो तो आप टेलिग्राम क्रूप को जोइन कर लें हुआ से ले सकते हो या फिर आप www.kyuk.ac.in पर जाकर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो नीचे यहाँ पर बात करते हैं अपलिकेशन फॉर्म को भरने के लिए आपको फी कितने डिपोजिट करने पड़ेगा अगर आप जनल केंडिएट से है यानि की जनल केंडिएट हरियाना और जनल कांडिएट अधर स्टेट से हो तो आ आपको 300 रुपे और male and female के लिए PDW candidates of Ariana state only के लिए कोई चार्ज नहीं लगने वाला है तो यहाँ पर अगर आप other state के हो तो आप other state के भी यहाँ पर apply कर सकते हो आप general candidate में यहाँ इनकुल होने वाले हो अब यहाँ पर बात कर लेते हैं pay scale की तो आप pay scale देख सकते हो यहाँ पर 19,900 रुपे से लेकर के 63,200 रुपे आपको यहाँ पर रखा गया है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो एज आपकी 18-50 यहाँ पर रखिए लिजीबिटी आप देख सकते हो जो आपकी यहाँ पर आपको calculate करनी होगी फर्स्ट आप कर लिया जाएगा अब यहाँ बात कर देख सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो होने वाला और academic qualification यानि आपका फीजिकल ओर ओरिजिनल डॉकमेंटेक्शन आपका जो है 20 मांक्स होना यानि टोटल एवरेज मांक्स जो आपके होगे 100 होगे 100 में से आपको यहाँ पर जो है अच्छे मांक्स लाने होगे तब आपका selection होगा है तो तो सब्से पहली बात यह है कि हँआ पर सबसे अच्छा जो प्रॉसर्ट रखा गया वो टाइपिंग के लिए रखा गया सबीको आपे मुख़ा मिलने वाला है जिन ऐटोरी पूरी जो है यहां पर उमीद है उनकी एग्जाम की लर होने वाला क्योंकि यहां पर रिट करें तो सेलेक्शन प्रसेशन बात करते हैं आपका क्या होने वाला है तो नीचे चलते हैं फेस्वन में आपका जो हो ही यहां पर है आप देख सकते हो दया कंशीट आप टाइप टैस्ट इंग्ली इंगली सोब कम्पूटर ओनली दा कंडिडेट्स हैस्टु क्वालिफाइड टाइप टैस्ट एज करेटेरिया स्पेसिफाइड इन सेक्शन मोन पूंटर टू अपयर इन फेस्ट सेकेंड यानि आपको फर्स्ट फेज आपको क्वालिफाइड करनों को जैसे मने बता आपको 30 वर्ट पर मिनट जो है आपको इस पीन निकालनी होगी या फिर अभाव प सेक्केंड फेज क्लिए आपको बुरा जाएगा सब्सक्राइड में अपको क्या होने वाला है वो आपको में नीचे दिखा देताproduct कि क्या क्या से से जो है सईर्बास्यवर वालीक है यहां उस तो सेगींड फेस में आपको जो है या फोर्टी मिनेश्ज दिया जाएंगा 20 मार्क्स यहां और फुर्टी मार्क्स आपको लानेक मश्री चुरूरी है है English General English New America Ability or reasoning ability यहां पर 2020 marks को होने वाले है और वो number of questions यहां पर को 60 होने वाला और टोटल आपको 30 marks का आपका यह EGZAM होने वाला है तो नीचे फॉर्थ की करते हैं तो बात यहां पर क्सि क्सिizable मांग सबस्किर यांप को है कंपों कि नotherap कर ले ते कि आपका सल कर ले समय क्या ने वाला है मैंने बादा को सब्सक्किया को आपको सकते लिया कौई के वाहज समय और जेख सेंट बाढ़ को क् देर है। स्टा fright और यहां पर आपका जो है वर्ड प्रोशेसिंग उसके बाद आपका नीचे इस्टार्ट बटन एंड मेनू सेक्षिंट और 26.6 में आपका विंडो सेटिंग्स और यहां पर आपका जो है वर्ड प्रोसेसिंग उसके बाद आपका पावर पॉइंट एक्सल वगेरे के लिए यहां पर सभी कुछ आपको पूशने वाला जितने भी आपका सेलबस में दिया हुआ इंटरनेट इमेल नीचे इमेल के लिए www.andwebbrowser introduction to email भी आपर इविह प्रोसेस इंसे exfoliarm के लिए दिया हुए यानि सेकेंद फेस के लिए आपका इस में से आउका öशन आने वाले है तो यहां पर आपका 20 मार्स का रहने वाला है तो 20 marks में से आपको 8 marks आपको पास के लिए लाने होगे और जिसमें कि आपको 6 marks लाने है क्योंकि यहां पर final mate बनेगी तो final mate में आपके 100 से आपको जो है calculate किया जाएगा अब थर्ड की बात करते हैं तो थर्ड में आपको क्या आने है थर्ड के लिए भी आया यहां पर इन्होंने जो है सलबस दिया हुआ है आप यहां पर देख सकते हो कि जानस्तु तो यहां पर मैंने बताया है आपको कि यहां जनल इंगलिस नुमेरिकल अबिलिटी और रिजिनिंग अबिलिटी में जे 2020 को सब्सक्राइब कर लें साथ में बैल आइकन को यानि घंटे वाले बटन को चुरू तबाले नुट नोटिफिकेशन के लिए आपको जो है तुरंद नोटिफिकेशन मिलेगा और उसके बाद आपको टेलिग्राम ग्रूप को भी जोइन कर लें वहां पर आपको नोटिफिकेशन आंसर की रिजल्ट्स अडिमिकार्स सभी आपको पर प्रवाड़ी के जाता है लिंक भी दिया